Hello everyone, welcome to WiFi Study which a part of Unacademy group. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं जीके के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा। वीडियो पसंद आ जाए तो लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करिएगा। बाकी टेलीग्राम ग्रुप का नेम है Saurabh Malik ऑफिशियल, इसको ज्वाइन कर लेना। यहाँ पे आप लोगों को हर एक वीडियो की पीडीएफ और Unacademy की फ्री क्लासेस के लिंक मिल जाते हैं। दोस्तों Unacademy प्लस के सारे बेनिफिट जैसे कि live classes, structured course, weekly test, unlimited access और भी सारे बेनिफिट आपको मिल जाते हैं जैसे ही आप Unacademy का कोई भी प्लस सब्सक्रिप्शन ज्वाइन कर लेते हैं। Unacademy का अल्ट्रा कॉम्बैट 24 अप्रैल को होने वाला है, इसमें एनरोल कर लीजिएगा। इसमें बहुत सारे गिफ्ट और वाउचर्स और लैपटॉप, मोबाइल और स्कॉलरशिप तक आप जीत सकते हैं। दोस्तों Unacademy के सभी सब्सक्रिप्शन में आप लोगों को कोड यूज करना है STUDY10, इससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा और ये सभी कैटेगरीज में एप्लीकेबल है। Crack SSC exam 2022 with PYQs and selection wise test में भी एनरोल कर लीजिएगा। इसमें भी आप लोग गिफ्ट वाउचर जीत सकते हैं और बहुत ही अच्छा एक मॉक टेस्ट होने वाला है ये। सफलता बैच और complete batch on general studies April 20 से स्टार्ट हो चुका है, इसमें एनरोल कर सकते हैं और कोड यूज करेगा STUDY10। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के लिए भी आप लोगों को STUDY10 कोड यूज करना है और आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के फीचर है priority in doubt solving, priority in live classes. ठीक है भाई, तो ये भी आप लोगों को याद रखना है। बाकी ये सारे टेस्ट जो है फ्री ऑफ कॉस्ट है SSC कैटेगरी में, आप इनको देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को, प्लीज़ पूरा एंड तक देखिएगा। दोस्तों आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, गोल्डन हैंडशेक योजना को किसके रूप में जाना जाता है? तो इस क्वेश्चन का आप सही आंसर बताइएगा कि क्या होगा। मेरे प्यारे दोस्तों, पहले तो आप लोगों को ये पता होना चाहिए कि गोल्ड हैंडशेक जो ये योजना है ये क्या है। ये वॉलेंट्री रिटायरमेंट, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन बी होगा। वॉलेंट्री रिटायरमेंट यानी कि समय से पहले जब किसी को रिटायरमेंट देना होता है, अनशेड्यूल्ड रिटायरमेंट भी जिसको हम बोलते हैं, उसको सम बेनिफिट्स उसको दे करके, कुछ अमाउंट दे करके उसको रिटायर कर दिया जाता है, तो उसको वॉलेंट्री रिटायरमेंट कहते हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आता है, भारतीय संविधान में निम्नलिखित अनुच्छेद में निर्धारित प्रक्रिया के अनुसार संशोधन किया जा सकता है। यानी कि किस आर्टिकल में एक संशोधन की प्रक्रिया के बारे में बताया गया है कि संविधान में जो संशोधन होगा दोस्तों वो किस प्रक्रिया के तहत होगा, वो आर्टिकल 368 हमें बताता है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा that is option A. Alright, अगला क्वेश्चन आता है कि नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है? नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है? तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा that is option बिल्कुल सही है, राजीव कुमार। ठीक है, नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है? Rajiv Kumar is the right answer. तो यह आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है कि विजयनगर शहर को खालिस्तान के रूप में भी जाना जाता है। विजयनगर शहर को खालिस्तान के रूप में भी जाना जाता है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा दोस्तों वह आपका होने वाला है हम्पी। क्या होगा? Hampi is the right answer. तो विजयनगर शहर को हम्पी के नाम से भी जाना जाता है। यह वर्तमान में बेलारी जिले में स्थित है दोस्तों। इसकी स्थापना 1336 में हरिहर प्रसाद और संगम वंश के उनके भाई बुक्का राय प्रथम ने की थी। तो ये चीज़ भी आप याद रख सकते हैं। क्वेश्चन आता है, तुगलक वंश के निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने चांदी के स्थान पर तांबे के सिक्के जारी किए? तो क्या होगा राइट आंसर? मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा Muhammad bin Tughlaq. Muhammad bin Tughlaq is the right answer. यह आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र या क्षेत्र भूकंप के लिए सबसे अधिक प्रवण है? तो मेरे प्यारे दोस्तों बिल्कुल सही है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा गंगा ब्रह्मपुत्र घाटी, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, शहद जिसमें चीनी की मात्रा अधिक होती है वह सड़ना नहीं है क्योंकि, क्योंकि दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर होने वाला है bacteria can not survive in a active state in solution of high osmotic strength as water is drawn out. यानी कि इसको मैं बताऊं तो उच्च प्रासनीय शक्ति में के घोल में बैक्टीरिया सक्रिय अवस्था में जीवित नहीं रह सकते हैं क्योंकि पानी निकाला जाता है। ठीक है, तो ये आप लोगों को याद रखना है। <clears throat> अगला क्वेश्चन क्या कहता है दोस्तों, निम्न तापमान पर सीसा खालिस्तान के रूप में व्यवहार करता है। तो ये जो व्यवहार करता है दोस्तों ये सुपर कंडक्टर, ठीक है, सुपर कंडक्टर के रूप में व्यवहार करता है, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट इज नेटवर्क में एक छोटे से संदेश को एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन के बीच भेजने के लिए उपयोग किया जाता है के रूप में जाना जाता है।
दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा टोकन, यानी कि A is the right answer. ठीक है, टोकन सूचना की विशेष श्रृंखला है जो नेटवर्क में यात्रा करती है। यह एक टिकट के रूप में कार्य करता है जो कंप्यूटर को नेटवर्क में संदेश भेजता, भेजने की अनुमति देता है। इसके अलावा नेटवर्क में केवल एक टोकन है जो एक सुनिश्चित करता है कि कोई भी दो कंप्यूटर एक ही समय में संदेश न भेजें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक प्राकृतिक बहुलक है? तो राइट आंसर बता दीजिए। दोस्तों यहाँ पे जो राइट आंसर होगा दैट इज स्टार्च. ठीक है, डी राइट आंसर हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। स्टार्च एक प्राकृतिक बहुलक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा स्तनधारी अंडे देता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा प्लेटिपस, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। प्लेटिपस दोस्तों स्तनधारी है जो अंडे देता है। यह एक ऑस्ट्रेलिया में पाए जाने वाला एक अन्य चार इकिडना नाम की प्रजाति के हैं। ठीक है, ये मैं बताऊं आपको कैसा दिखता है, अब कैसा बताऊं, चूहे टाइप का होता है, ठीक है ना, तो आप इसको याद रख सकते हैं। अकबर का मकबरा निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? <clears throat> दोस्तों अकबर का मकबरा सिकंदरा में स्थित है, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। यद्यपि मकबरा अकबर के समय में ही पूरा हो गया था। ठीक है, संगमरमर में मकबरे के शीर्ष भाग का निर्माण उनके बेटे जहांगीर ने किया था। और मकबरे की इमारत दोस्तों एक चार स्तरीय, मतलब चार एक बीच में मतलब मकबरा और चार उसमें चारों तरफ को पिलर टाइप कुछ है, ठीक है ना, जिसकी ऊपर एक संगमरमर का मंडप है जिसमें नकली मक, जिसको मतलब नकली मकबरा है। ठीक है, इसको बोलते ऐसे ही है। निम्नलिखित में से किस क्षेत्र के साथ पंडित भीमसेन जोशी संबंधित है? तो ये क्लासिकल म्यूजिक से संबंधित है, यानी कि ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। ठीक है, चलिए, संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद में दस अस्थायी सदस्य शामिल हैं, कितने ईयर के लिए? तो गाइस दो साल के लिए, यानी कि two years is the right answer, ये आपका याद रखना है। नेक्स्ट है, त्रिपिटक खालिस्तान की पवित्र पुस्तकें हैं, तो ये बुद्धिस्ट की, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि कोई देश अपनी मुद्रा का अवमूल्यन करता है तो उसका खाली स्थान, बिल्कुल उसका export become cheaper and import become costlier हो जाता है, यानी कि निर्यात सस्ता और आयात महँगा हो जाता है। तो right answer is option A. Next है, निम्नलिखित में से कौन सी धातु द्रव्य अवस्था में अपरूपता प्रदर्शित करती है? तो गंधक यानी कि sulphur is the right answer, option B right answer हो जाएगा। दोस्तों जीडीपी यानी कि सकल घरेलू उत्पाद सूचकांक उपयोग का क्षेत्रीय वितरण है। तो किसी देश का आर्थिक विकास पता चलता है दोस्तों जीडीपी से, sorry right answer is B. ठीक है दोस्तों, रागनी खालिस्तान राज्य से संबंधित लोकगीत का एक लोकप्रिय रूप है। तो राइट आंसर बता दीजिए क्या होगा। तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो हो जाएगा हरियाणा, यानी कि C is the right answer. Next है, निम्नलिखित में से किस सीमा को रेडक्लिफ रेखा के नाम से जाना जाता है? दोस्तों इंडिया और पाकिस्तान के बीच की रेखा को रेड रेडक्लिफ के नाम से जाना जाता है, तो ये आपको याद रखना है। दीपिका कुमारी निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? तो दीप दीपी दीपिका कुमारी आर्चरी यानी कि तीरंदाजी से संबंधित है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ए हो जाएगा। ठीक है, दीपिका कुमारी तीरंदाजी से जुड़ी है, वह पूर्व विश्व नंबर वन और उसकी वर्तमान नंबर पाँच जो कि 2010 के कॉमनवेल्थ गेम में महिला व्यक्तिगत और टीम स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीती थी। दोस्तों इबोला शब्द का अर्थ क्या है? दोस्तों पश्चिम अफ्रीका में एक वायरल बीमारी का प्रकोप इसका अर्थ है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एड्स का वायरस मुख्य रूप से खालिस्तान की वृद्धि को प्रभावित करता है।
तो राइट आंसर इज बिल्कुल सही है, रक्त में टी कोशिकाएं, यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा राइट आंसर। निम्नलिखित में से कौन नाइट्रोजन युक्त उर्वरक नहीं है? सुपर फास्फेट इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर होगा, यानी कि D is the right answer. ठीक है, क्वेश्चन आता है परम शून्य वह तापमान है जिस पर, जिसमें जो दोस्तों गैस में आणविक गति बंद हो जाएगी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए यहीं तक रखते हैं दोस्तों। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए और नेक्स्ट चलते हैं। ऐसे ही हर बार आपको नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो मिलती रहेगी और आप सारी वीडियोस को देखते रहिए और इस वीडियो को भी पूरा एंड तक देखिएगा। चलिए, और देखिए गाइज, एक बहुत ही अच्छा फीचर जो कि Unacademy पर आपको मिल जाता है, जहां पे आप रिपोर्ट कर सकते हैं कोई भी inappropriate content in the video. मतलब वीडियो में आपको कुछ भी ऐसा लगता है जो कि स्टडी से रिलेटेड नहीं था, तो आप उसको रिपोर्ट करके अपना प्राइज़ विन कर सकते हैं। ठीक है, नीचे ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक फॉर्म मिल जाएगा जिसमें आप ये चीज़ें भेज के, और जो सबसे पहले भेजेगा उसको प्राइज़ मिलेगा। ठीक है, बाकी thank you so much guys. Channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, बेल आइकन को ऑन रखिए और वीडियो को लाइक और शेयर करना भूलिएगा मत। ठीक है, और देखिए Unacademy पर मेरी दो स्पेशल क्लासेस हो रही है, इसके बारे में मैं बता देता हूँ। एक तो दिन में होती है दोस्तों ढाई बजे, ठीक है, और एक होती है रात को ग्यारह बजे। दोनों ही इंपॉर्टेंट है और दोनों क्लासेस को आप कैसे देख पाओगे, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी प्रोफाइल का लिंक आपको मिल जाएगा, Unacademy प्रोफाइल का लिंक, उस पर क्लिक करना है, फॉलो कर लेना है और फॉलो करते ही आपके पास नोटिफिकेशंस आने स्टार्ट हो जाए हो जाएंगे। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.